वहें आपको बता दे बढ़ती ठंड को लेकर नौड़ा पुर्शासन अलेट हो गया है नौड़ा के स्कूल 12 जनवरी तक रहेंगे बंद 12 जनवरी तक सभी स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया है कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के लिए आदेश जारी कर दिया गया है सुहास लवाई ने ये आदेश जारी कर दिया है तो 12 जनवरी तक सभी स्कूल बंद रहेंगे लेकिन कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के सभी स्कूलों को बंद करने का देश दे दिया एक टांड पढ़ रहे कड़ा के की और उसी विज़े के वज़े से ये फैसरा लिया गया है बिना कुछ खर्च किये अपने किचन से होम बेकरी बिजनस करके 40,000 रुपे महिना कमा रही है आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए CM City में क्या इंतिजाम है क्यों ठंड बढ़ रही है और किस तरह कि इंतिजाम प्रशासन की तरफ से की गए है क्योंकि CM Yogi भी सकत है कि लगातार प्रशासन से का जा रहा कि मॉनिटरिंग करे जी उतादे गोरकपुर में लगातार आठवे दिन आज ठंड का प्रकोब जारी है और लगातार जो हवाय चल लिए जो ठंडी हवाय चल लिए लोग जो है घरों से निकल ले आप साथ बच चुका है लेकिन लोग देख सकते हैं लोग घरों में है और किस तरह से सनाटा पसरा हुआ हलाकि नगननिकम एक 180 अस्थानों पर अलाव की बेवस्ता के दावा कर रहा है लेकिन ये दावे लगातार फेल हो रहे है लोग नज राजर हो रहे हैं अलाव की बेवस्ता पुक्ता इंद्रम नहीं किये घरों से और एक मामला भी शूकरवार कि रात का है जहां जो है राजगार थाना चेत्र में एक दुकानदार अलाव अपने दुकान के सामने जलाया हुआ था और बाइक सवाद पहुचे और वो अलाव की चोरी करके फिर वहां से निकल गए जिसके बाद वो थाने पहुचा और सिकायब की जिसके बाद पुलिस सीटीवी के अधार प को तलास में है और लगातार जो ठंड का प्रकोब जारी है और यहां जो है हलाकि जो आस्रे अस्थाल है वहां जो है सभी को कंबल दिया गया है वहां अलाव की बेहुचा है लेकिन और जो सारवाजनिक अस्थाल है वहां अलाव की बेहुचा निकम के ओर से नहीं दिखी ज तो दिखे इस वक्त आविरे ये जानकारी साजा कर रहे हैं गोरकपुर से अपडेट दे रहे हैं और हमारे साथ इस वक्त जैपाल भी काशी से जुड़े हुए हैं जैपाल अगर काशी की बात की जाए तो वहाँ पर किस तरह की तैयारी आप देख रहे हैं ठंड को लेकर क्य कि सीम भी सकती बरते हुए है हाल फिलाल में भी सीम की तरफ से निर्देश वारी किये गए है कि नराश्चितों को भी किसी तरह की कोई दिकत ना आने पाए तो वहां से क्या अपडेट है अगर आपको बनारस की बात कहें तो बनारस में इस वक्त ठंड का कहरत जारी है लेकिन अगर नगर निगम की ववस्था की बात करें तो यहां रहन बसेरा जो है वो ठीथा कंडिसन में जरूर है लेकिन अलाव की ववस्था 139 जगह पर जलाने का दावा किया गया और रात में जब हमने निकल कर पड़ताल की तो बमुश्किल 29 जगह भी मिलना जो है दू सबारों में छब जरूर रहे हैं लेकिन जमीन पर उतरते नहीं हैं और आज खुद मुख्यमंतरी सहर में हैं तो देखना ये बड़ा दिल्चस्प हो जाएगा कि आखिर इन दावों की हाकिकत जो है वो कब दिखाई देती है क्योंकि ठेंड अपने पूरे शबाब पर है औ परेटक आ रहे हैं उनको अगर गर्म पानी चाहिए तो वो गिजर से गर्म पानी समाल कर सकते हैं ये एक अच्छी व्यवस्ता है लेकिन बात की अगर सुवधाओं की बात करें तो वो वही ढाक के तीन पात जैसी है और डगर निगम की सुस्ती से काफी लोगों को परशान हुए है शुबम मकल भी सीम की तरफ से अपसरों को नर्देश दिये गए हैं लखनाओ के हम बात करें तो ठंड बेहद ही ज्यादा वहां पर भी बढ़ रही है अगर रेंग बसेरों की बात करें तो वहां की क्या सितिया आप देख रहे हैं और जो अभी ठंड बढ़ रही ह हैं और सुबा का समय है आप देख सकते हैं कि विजिबिल्टी शून के बराबर है लगबग और सामने देख रहे हैं कि लोग जो इंडिकेटर्स हैं उनको जला करके सड़कों पर निकले हुए हैं जाइड सी बात है कोहरे में संभावनाएं काफी जादा होती हैं दुरगट हैं तमाम तरह की विवस्ता हैं जिला प्रशाशन की तरफ से की गई हैं मुकमंत्री योगी अधितनात की तरफ से लगाता हैं इसको लेकर के निर्देश दिये गए थी कोई भी व्यक्ति खुले में ना सोए और इसके साथ साथ अगर नगर निगम की तरफ से भी अलाओ सफलता में शून ये इस्ति राजानी लखनाओं की है तो ऐसे में थंड अपने बिल्कुल चरम पर है तापमान में लगातार गिरावाट है कल रात के आसपार लगबग तीन डिगरी सेलसियस राजानी लखनाओं का तापमान रहा है ऐसे में हाल कपा देने वाली थंड राहत की उमीद नहीं है बलकुल यानि अभी आने वाले दिनों में राहत की उमीद नसर नहीं आती है और बिना कुछ खर्च किये अपने किचन से होम बेकरी बिजनस करके 40,000 रुपे महिना कमा रही हैं आपको भी ये करना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए अपको इए